Hello everyone and welcome back to the channel. तो आज की जो वीडियो है इसके अंदर हम बात करने वाले हैं DPF के बारे में। DPF की फुल फॉर्म होती है हमारा diesel particulate filter. Diesel particulate filter का इस्तेमाल जो है हम सूट्स को, जितने भी हमारे एमिशन नॉर्म्स के अंदर सूट्स होते हैं उनको ट्रैप करने के लिए करते हैं। और उसके लिए जो है बेसिकली हमारे पास बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं, बहुत सारे तरीके हैं। तो अभी जो है हम जो DPF हमारा BS6 में आने वाला है उसको जो है हम देखने वाले हैं। तो BS6 में जो DPF आएगा उससे जो है हम 4.5 ग्राम पर किलोमीटर तक का जो सूट पार्टिकल्स है वहाँ तक हम जो है उसके अंदर एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। इतना जो है बेसिकली बस इसमें से निकलेगा। पहले हमारा 25 ग्राम्स पर किलोमीटर था, तो हमारा BS6 के अंदर जो है 4.5 हो जाएगा। उसके लिए जो है हम DPF का इस्तेमाल कर रहे हैं। DPF जो है बेसिकली इसके अंदर बहुत सारे तरीके हैं DPF को इस्तेमाल करने के लिए। तो DPF के जितने भी मॉड्यूल्स हैं यहाँ पे आपको पूरा सा, पूरे का पूरा सिस्टम लगा हुआ दिख रहा है। इसके अंदर जो दो मेन और या फिर मैं कहूँ तो दो हेल्पिंग हैंड्स हैं इसके अंदर, वो हमारा एक नाइन्थ नंबर है जिसका नाम है हमारा ऑक्सीडेशन कैटलिटिक, और एक जो है ये हमारा एडिटिव्स। ये जो है बेसिकली कैटलिट की तरह काम करता है जो हमारे सीधा फ्यूल के अंदर से हम जो इस्तेमाल करते हैं। इसको हम जो है डायरेक्ट बर्निंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। और इसका काम जो है बेसिकली ऑक्सीडेशन टेम्परेचर जो होता है हमारा सूट्स का, उसको जो है लोअर करना। अभी जो है हम सिर्फ पहले मेन कंपोनेंट की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले जो आप देख रहे हैं वो है हमारा एडिटिव कंट्रोल यूनिट, जो बेसिकली हमारे ईडीसी से कंट्रोल है। ईडीसी से जो है बेसिकली हमारा यहाँ पे दो टेम्परेचर सेंसर आपको दिख रहे होंगे। उसके बाद जो है हमारा ये डिफरेंट प्रेशर डिफरेंशियल सेंसर है जो हमारे पूरे एक मॉड्यूल में लगा हुआ है। उसके बाद ये हमारा सूट सेंसर है, ये हमारा 8 नंबर पे इंजन है। ये जो है हमारा पूरा एडिटिव सिस्टम है। यहाँ पे पंप लगा हुआ है, यहाँ पे इसका लेवल इंडिकेटर सेंसर मान लीजिए आप, फोर्थ नंबर ये वही है लेवल इंडिकेटर सेंसर, और सिक्स जो है हमारा मीटरिंग यूनिट है। मुझे सेवन्थ यूनिट बताने की जरूरत नहीं है कि यहाँ पे जो है ये हमारा फीड पंप है। अगर आपने फीड पंप के ऊपर हमारी वीडियो नहीं देखी तो उसको ज़रूर देख लें ताकि जान सकें कि फीड पंप किस तरीके से काम करता है। तो अभी जो है हम सबसे पहले बात कर लेते हैं, अगर हम इस एरिया को ही सिर्फ अगर जूम करके देखें, यहाँ पे सिर्फ हम इस पार्ट को अगर particulate filter को ही जूम करके देखें तो किस तरीके के दिखते हैं और कितने तरीके के particulate filter होते हैं वो हम देख लेते हैं पहले। तो अभी जो आप अपनी स्क्रीन पर डायग्राम देख रहे हैं इसके अंदर जो है आपको दो डायग्राम दिख रहे होंगे। एक हमारा सिरेमिक particulate filter दिख रहा होगा, एक हमारा डिज़ाइन दिख रहा होगा। डिज़ाइन की बात करूं तो BS6 में जो है बेसिकली हम जो है इस तरीके के इस्तेमाल करने वाले हैं। जर्मन्स जितने भी इस्तेमाल करते हैं वो हमारा इसी शेप का इस्तेमाल करता है और इस शेप का नाम है ऑक्टा स्क्वायर डिज़ाइन। इससे पहले जो है हमारा सिर्फ स्क्वायर चैनल्स वाले इस्तेमाल होते थे, लेकिन इनके अंदर जो है बेसिकली हम इतना ज़्यादा वॉल्यूम ट्रैप नहीं कर सकते और इतना ज़्यादा एफिशिएंसी हमें देखने को नहीं मिली थी। इस वजह से जो है हम इसमें जो है शिफ्ट हो गए। इसकी जो एफिशिएंसी है इसकी बात करूँ तो मैं 95% एफिशिएंसी है और इसके अंदर जो हमारा रिडक्शन या फिर मैं कहूँ जो हमारा रिडक्शन प्रोसेस होता है उसको भी जो है हम थोड़े बहुत लेवल तक या फिर किलोमीटर तक जो है उनको एक्सटेंड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि diesel particulate filter के अंदर अगर exhaust gas जाती है तो उसके अंदर से सूट निकलता है या फिर हम उसके अंदर से सूट को जो है हटाते किस तरीके से हैं। अब सूट को हटाने के लिए जो है सबसे पहले हमारे पास जो है exhaust gas यहाँ से एंटर होती है। अब जो आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे ये जो है सारे जो है हमारे filters हैं। अब इन filters के बीच बीच में से जो है हमने जगह दे रखी है और इसी के अपोजिट जहाँ से इसकी ओपनिंग है उसके अपोजिट से ही जो है इसका एग्जिट है। आप ध्यान देखिए, तो इन एग्जिट्स की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ से जो है हमारे exhaust gas अंदर जाते हैं।
exhaust gas यहाँ से अंदर जाने के बाद जो ये आपको पैसेजेस दिख रहे हैं, इन पैसेजेस में से जब एयर आगे पीछे आड़े टेढ़े होकर निकलते हैं तो यहाँ पे जो है सूट्स जो है ये पूरे के पूरे जो है यहाँ पे ट्रैप हो जाते हैं। जब ये सूट्स के अंदर ट्रैप हो जाते हैं तो ये आगे से जितनी भी exhaust गैसेस होती हैं जिसके अंदर नॉक्स वगैरह होते हैं, आगे जो आगे जाके एस वगैरह में जाते हैं, वो जो है यहाँ पे आगे जाके पूरा ट्रीटेड होता है। तो अभी जो है हमने सिर्फ यहाँ पे सूट्स जो है बहुत पहले इनिशियल लेवल पे जो है हम इसको कवर कर लेते हैं। ये जो है बेसिकली हमारे इंजन के बाद अगर आपके पास टर्बो चार्जर लगा हुआ है, टर्बो चार्जर के जस्ट साथ में ही जो है ये पूरी की पूरी यूनिट लगी रहती है। यूनिट क्यों बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि सिर्फ DPF नहीं होता, उसके अंदर ऑक्सीडेशन कैटलिटिक भी होता है। उसका जो है यहाँ पे बहुत ही बड़ा काम होता है इस सिस्टम के अंदर। अब मान लीजिए कि मैंने एक टर्म बोला आपको रिडक्शन। अब रिडक्शन की जो है हमें ज़रूरत क्यों है, या फिर इसको हम बोलते हैं रीजनरेशन। रीजनरेशन की जो है हमें ज़रूरत क्यों है? अब मान लीजिए कि ये पूरे का पूरा सिस्टम जो है हम क्लॉग कर दें। अब अगर मैं इसको क्लॉग कर दूंगा तो जितनी अब जितनी exhaust गैसेज इसके अंदर आएंगी वो कैसे यहाँ से निकलेंगी, वो किस तरीके से filter होंगी जब ये पूरा का पूरा भर चुका है। तो उस चीज़ के लिए जो है हम बेसिकली रीजनरेशन प्रोसेस का जो है इस्तेमाल करते हैं। और अगर हम इसको नहीं करेंगे तो यहाँ पे जो है हमें एक बैक प्रेशर देखने को मिलता है। आपने सुना भी होगा कई कई गाड़ियों में कि बैक प्रेशर क्रिएट होता है। ज़्यादातर बैक प्रेशर क्रिएट जो होता है हमारा कैटलिटिक कन्वर्टर ख़राब होने की वजह से भी होता है, क्योंकि उसके अंदर अगर वो ज़्यादा दिनों तक हम उसकी सर्विस ना कराएँ और ज़्यादा दिन तक उसका इस्तेमाल करें तो उसकी वजह से भी बैक प्रेशर क्रिएट होता है। तो बैक प्रेशर होने की वजह से जो है हमारे फ्यूल इकॉनमी डाउन होगी। फ्यूल इकॉनमी के साथ साथ जो है हमारा एक्सेलरेशन या फिर मैं कहूँ पावर में भी जो है लॉस देखने को मिलेगा। तो DPF जो है बेसिकली सर्विस होता रहता है और इसको जो है ECU खुद करता है। दो तरीकों से ECU खुद करता है और एक तरीके से जो है हमारा आ, सर्विस होती है। तो अब अगर मैं बात करूं इस लाइट के बारे में, इस लाइट को जो है बेसिकली आपने बहुत बार सुना होगा कि हमारा DPF के अंदर इस्तेमाल होता है या फिर ये DPF की मैल फंक्शन इंडिकेशन लाइट होती है। अब DPF में बेसिकली होता क्या है कि जब ये DPF को हम रीजनरेट करते हैं तो इसका जो क्लीन वर्जन है वो आपको कुछ इस तरीके का दिख रहा होगा। मैंने यहाँ पे गोले बनाए हुए हैं। क्लीन वर्जन में देख सकते हैं ये कितना क्लियर दिख रहा है। वहीं जो इसके पोर्स हैं, इसमें आप पोर्स देखिए और इसमें पोर्स देखिए किस तरीके से जो है थोड़े बहुत बंद हो चुके हैं। तो इसको क्लीन करेंगे ताकि बैक प्रेशर क्रिएट ना हो। तो इसको क्लीन करने के लिए जो है हम बेसिकली किसका टेम्परेचर का इस्तेमाल करते हैं। अब जो है इसको हीट करते हैं। यहाँ पे जो है मैंने बेसिकली कुछ पॉइंट्स लिख रखे हैं। अगर मैं पॉइंट्स के बारे में बात करूँ तो 500 किलोमीटर्स पे जो है ECU इसको अपने आप काम करवाता है और इसको करने में जो है आपको 10 से 15 मिनट लगते हैं। ठीक है, अब किस तरीके से करता है, क्योंकि हमें पता है कि ऑक्सीजन जो है कॉन्स्टेंटली प्रेजेंट रहता है हमारे exhaust gas में। अब अगर इसको टेम्परेचर को हम 600 डिग्री कर देंगे तो वो CO2 फॉर्म करेगा, लेकिन 600 डिग्री जो है हमें पहुंचाना बहुत बड़ा काम होता है भैया। तो हम जो है NO2 का जो इस्तेमाल होता है, अब मैं आपको ऊपर ले चलता हूँ वापस उस डायग्राम पे इस पूरे प्रोसेस को समझाने के लिए।
तो अभी जो आप ये डायग्राम देख रहे हैं जिसको मैंने बिल्कुल साफ कर दिया, जिसमें मैंने आपको थोड़ी देर पहले समझाया था कि हमारे पास कौन-कौन से मेजर कंपोनेंट है, इसी में जो है आप अगर आप देखें तो हमारे पास जो है इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट, अगर मैं पॉइंट्स की बात करूँ या एडन मॉड्यूल्स की बात करूँ तो एक तो ये हमारे पास जो ये मॉड्यूल है जिसको हम एडिटिव मॉड्यूल बोल रहे हैं। उसके बाद जो है हमारे पास एक ये है जिसको हम ऑक्सीडेशन कैटलिटिक बोल रहे हैं। अब ये क्या करता है कि हमारे सूट की ऑक्सीडेशन टेम्परेचर को जो मैंने आपको बताया था 600 डिग्री होता है, हमें उसको सी ओ टू में बनाने के लिए, नॉन टॉक्सिक सी ओ टू होता है बेसिकली ये, तो उसको जो है ये ले आता है हमारा 300 पे, 300 से 400 डिग्री सेल्सियस पे। लेकिन अब इसका क्या होता है कि जब ये यहाँ से जा रहा होता है, इसको जब हम ऑक्सीडेशन टेम्परेचर को डिक्रीज़ करते हैं सूट के, तो वो जो है हमारे फ्यूल टैंक से होता हुआ, फ्यूल टैंक के अंदर से हमारे इस लो प्रेशर पंप से होता हुआ जो है हम इसको कंबस्ट करते हैं। कंबस्ट करने के बाद जब यहाँ से कंबस्ट हो जाता है तो वो जो है यहाँ से क्या करता है कि हमारा जो है ऐश के फॉर्म में निकलता है। अब ऐश के फॉर्म में निकलता है तो वो अगेन यहाँ पे आके ट्रैप हो जा रहा है, लेकिन इस ट्रैप को अब हमें ख़त्म करना है। अब इस ट्रैप को ख़त्म करने के लिए जो है हम अगेन हीट का इस्तेमाल करते हैं। हीट के इस्तेमाल से जो है हम अगेन इसको जो है इसको सी ओ टू में कन्वर्ट करते हैं। अब हीट कहाँ से आ रही है? हीट आने के अब दो, दो जगह हो सकते हैं। एक हमारा इंजन की तरफ से हीट आए, इंजन के अंदर से हीट कैसे आएगी? हम जो है इसकी इग्निशन टाइमिंग को रिटार्ड कर देंगे। इग्निशन टाइमिंग को रिटार्ड करते ही जो है हमारे पास जो है हीट जनरेट होगी। अब हमें पता है कि हमारे अगर नॉर्मल अगर गाड़ी की बात करूँ मैं तो उसके अंदर से जो है हमारे इमिशंस निकल ही रहे हैं। इमिशंस निकल रहे हैं तो उसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें होंगी? उसके अंदर होगा हमारा सी ओ, कार्बन मोनोऑक्साइड, उसके अंदर होगा हाइड्रोकार्बन्स, उसके अंदर होगा नाइट्रो ऑक्साइड। ये तीन चीज़ें आपको मिलेंगी ही मिलेंगी, ठीक है। और सूट जो निकल रही है वो हमने यहाँ ट्रैप कर ली। तो उससे पहले, जस्ट इससे पहले आपको दिख रहा होगा कि हमने यहाँ पे ऑक्सीडेशन कैटलिटिक लगा रखा है। अब ऑक्सीडेशन कैटलिटिक क्या कर रहा है भाई साहब? अब ऑक्सीडेशन कैटलिटिक क्या करता है कि यहाँ पे जितने भी सी ओ टू निकल रहा है, एन ओ टू निकल रहा है, इनको जो है इसके टेम्परेचर को चेंज कर देता है। लेकिन अब आपके दिमाग में ये आ रहा होगा अगर हमने यहाँ पे एन ओ टू कन्वर्ट कर दिया तो आगे जाके फिर हम एस सी आर का इस्तेमाल क्यों कर रहे हैं, फिर हम नॉक्स कैटलिटिक रिडक्शन का इस्तेमाल क्यों कर रहे हैं, वो भी आपको समझाता हूँ कि आगे जाके इसका क्या रिएक्शन होता है। तो अभी जो है आप समझ लीजिए कि ये दोनों चीज़ें और ये सारी चीज़ें तो है हमारे हीट जनरेट करने के भी काम आ सकती हैं। अब हीट जनरेट किस तरीके से होती हैं, हमें पता है कि हम इसके अंदर जो है हमारा कांस्टेंट ऑक्सीडेशन प्रेजेंट है, ऑक्सीजन जो है प्रेजेंट है, हम जो है उसी का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब जो है हमने क्या किया, इसको हमने ऑक्सीडेशन टेम्परेचर को बढ़ाने के लिए हमने जो है इसको ओ टू से रिएक्ट करवाया। जैसे ही हमने इसको ओ टू से रिएक्ट करवाया तो सी ओ सी ओ टू में कन्वर्ट हो गया, और हाइड्रोकार्बन्स जो थे इसके साथ जब ये साथ में निकल रहे हैं तो यहाँ से जो है इसके टेम्परेचर को इंक्रीज़ कर दिए। अब टेम्परेचर को इंक्रीज़ कर दिया तो क्या हुआ भाई साहब, यहाँ पे जो है आग, यहाँ पे जो है हमें जो बर्निंग प्रोसेस चाहिए थी उन एशेस को कन्वर्ट करने के लिए वो जो है हमारे पास मिल गई, उन सूट्स को जलाने के लिए वो हमारे पास मिल गई। उसके बाद भी एक और तरीका होता है जो हमें, हमें अगेन जो हमारे इमिशंस को हीट को बढ़ाता है वो हमारा एनओ होता है। एनओ जो है एनओ टू में साथ जब रिएक्ट करता है तो एनओ टू फॉर्म होता है, नाइट्रो ऑक्साइड। नाइट्रोजन ऑक्साइड्स जो है इसके बाद जो है हमारे आगे निकलते हैं और जैसे ही वो अगेन इस filter के अंदर आते हैं तो वो गर्म रहते हैं, तो वो जलाते हुए जो है यहाँ से निकलते हैं।
अब जब वो निकलते हैं तो वो अगेन एनओ के अंदर फॉर्म हो जाते हैं। इसीलिए जो है हमारे सिस्टम में आगे जो है हमारा एससीआर लगा हुआ है, जो अगेन इसको कन्वर्ट करता है हमारे particulate मैटर्स को जो है NO2 के अंदर, और फिर जो है इसको इन्वायरमेंट में छोड़ा जाता है इसको पूरी तरीके से ट्रीट करने के बाद। तो कुछ इस तरीके से जो है बेसिकली आफ्टर मार्केट जितने भी हमारा एससीआर चीज़ें लगने वाली हैं, जितने भी कॉम्पोनेंट है इसके अंदर, वो सारी चीज़ें जो है हम इस्तेमाल करने वाले हैं। अगर आप इसकी बात करें इस सेंसर की तेरहवें नंबर की और इसके बाद इस इसकी, तो ये जो है बेसिकली बताता है कि सूट्स जो उसके अंदर से निकल रहे हैं ये कितने निकल रहे हैं, और डिफरेंशियल प्रेशर की वजह से ही जो है हमारा पूरा सिस्टम जो है, जिसको मैंने आपको पहले बताया कि हमारे DPF एक लाइट होती है, मैल फंक्शन इंडिकेशन लाइट, वो अगर DPF को जो है जनरेट करने के लिए जो है हमारा ये सिस्टम बताता है कि अगर क्लॉग्ड हो चुका है तो उस चीज़ को जो है चालू करना है। तो उसका जो DPF system है जो हमारा ECU चालू करता है, वो जो कुछ इस तरीके से जो है पूरे का पूरा सिस्टम काम करता है। और कॉन्टीन्यूस बेसिस पे जो ये काम नहीं करता है, ये जो है एक फिक्स टाइम होता है। अगर ये पूरी तरीके से क्लॉग्ड हो चुका है, इसका 45% अगर ये क्लॉग्ड हो जाता है तो ये सिस्टम काम करना शुरू हो जाता है। तो आशा करता हूँ आपको ये पूरी पूरी एक्सप्लेनेटरी वीडियो समझ में आई होगी कि किस तरीके से DPF काम करता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी और अगर आप चाहते हैं कि इसके पूरे कंट्रोल सिस्टम के ऊपर एक छोटी सी वीडियो और बनाई जाए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि इसके ऊपर हमें वीडियो बनानी चाहिए कि नहीं। और इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।